सर्दियों में अगर आपको kitchen का काम मुश्किल लगता है तो इन सात हैक्स को अपनाकर आप अपना काम आसान बना सकते हैं। सर्दियों का समय सभी के लिए बहुत आलस भरा हो सकता है। ये वो समय होता है जिसमें मेरी तरह शायद आपको भी kitchen का काम मुश्किल लगने लगता है। आलस आए क्यों ना, ठंडे पानी में हाथ डालकर काम करना, खाना बनाना, घंटों kitchen में रहना, बर्तन धोना, सफाई करना कोई आसान काम नहीं है। ऐसे समय में काफ़ी अच्छा अच्छा खाना बनाने का मन भी करता है, लेकिन आलस के कारण नॉर्मल खाना बन जाए वही बहुत है। आज मैं आपके साथ कुछ हैक्स शेयर करूंगी जिनको अपनाकर आप अपने kitchen के काम को आसान बना सकते हैं। ये छोटे-छोटे हैक्स अपनाकर आप अपने काम को आसान तो बनाएंगे ही, बाकी आप सर्दियों में अपने लिए समय भी बचा सकते हैं। चलिए जान लेते हैं इन हैक्स के बारे में। पहला हैक्स, आलू उबालने में लगेगा आधा समय। आप आलू को उबालने से पहले उसमें कांटे की मदद से थोड़े छेद कर दें। ये स्टेप आपको भले ही छोटा सा लगे, लेकिन सिर्फ इस एक स्टेप से आलू को उबालने का आधा समय हो जाएगा। आप आलू में दोनों साइड से छेद करें, इसमें अंदर तक आलू अच्छे से पक भी जाएगा। cooking गैस के साथ साथ आलू को उबालने का समय भी बचेगा। सेकंड हैक्स, लहसुन और प्याज छीलने का ट्रिक। सर्दियों में लहसुन और प्याज छीलना भी किसी बड़े काम से कम नहीं लगता। सर्दियों में तो हाथ पहले ही ठंडे होते हैं और उन्हें एक एक कर छीलना बहुत आफत भरा काम लगता है। ऐसे में आप एक छोटी सी स्टेप अपना सकते हैं। ये छोटी स्टेप लहसुन और प्याज को गर्म पानी में डालने की है। इसमें दो फायदे होंगे। पहला तो ये बहुत आसानी से छिल जाएगा और दूसरा ये थोड़ा सा पहले ही पकने लगेगा और इस कारण cooking टाइम काफ़ी कम हो जाएगा। तीसरा हैक, पहले से ही बनाए सब्जी मसाला। आप सब्जी मसाला भी बहुत आसानी से पहले ही बनाकर रख सकते हैं, जिसे रोज़-रोज़ सब्जी मसाला भूनने का समय बच जाएगा। जब भी आपके पास समय हो तो इसे बनाकर रख लें और फिर बाद में 10-15 दिनों तक रोज़ाना आराम से इसे इस्तेमाल करें। चौथा हैक, दूध उबालने वाला बर्तन नहीं होगा गंदा। एक सबसे बड़ी समस्या जो सर्दियों में देखी जाती है वो है बर्तन धोने में आने वाला आलस। ऐसे में बर्तन में अगर ज़्यादा गंदगी होगी तो ज़्यादा टाइम लगेगा। दूध के बर्तन में अधिकतर नीचे की ओर दूध की मलाई जैसा कुछ जम जाता है, जो घिसना अपने आप में एक बड़ा काम है और इसे कई बार साफ करने में आफत आ जाती है। वो न जमे इसके लिए आप दूध के बर्तन में शुरुआत में थोड़ा सा पानी डालें और उसके ऊपर दूध डालकर उबालें। बस यही करना है और कुछ नहीं। पांचवा हैक, कई बार ऐसा होता है कि आप दूध गैस पर रखकर भूल जाते हैं और वह उफन कर नीचे गिर जाता है। ये बहुत झंझट भरा काम है और इसे साफ करना भी काफ़ी मुश्किल है।
ऐसे में सिर्फ एक ही छोटी सी ट्रिक से इसे रोका जा सकता है ताकि आपको सर्दियों में एक्स्ट्रा काम ना करना पड़े। दूध के बर्तन के ऊपर आप एक करछी रख दें। आप लकड़ी की करछी भी रख सकते हैं या फिर स्टील की भी रख सकते हैं। इससे दूध उफनकर नीचे नहीं गिरेगा। छठा हैक, दाल नहीं निकलेगी कुकर से बाहर। सर्दियों में कुकर की सफाई एक बहुत बड़ा काम लगता है। कुकर के ढक्कन में अगर दाल चिपकी रहेगी तो ये और भी मुश्किल होगा। ऐसे में सबसे अच्छा तरीका ये साबित होगा कि आप दाल को उबालते समय उसमें दो से तीन ड्रॉप ऑयल डाल दें। ऐसा करने से दाल कुकर के ढक्कन से बाहर नहीं आएगी। ये तरीका आसान भी है और आपका काम झटपट हो जाएगा। सातवां हैक, सर्दियों में घी जम जाता है जिसे निकालने के लिए हम उसे बार-बार गर्म करते हैं। लेकिन क्या आप जानती हैं कि घी को बार-बार गर्म करने से असल गुड़ फैट कम हो जाता है। ऐसे में जब आपको जमा हुआ घी निकालना हो तो चम्मच को गर्म कर लें। इससे होगा ये कि आप आसानी से घी निकाल पाएंगी और घी के गुड़ फैट भी कम नहीं होंगे। ये थे सात हैक्स जिनको अपनाकर आप अपने kitchen के काम को आसान बना सकते हैं। अगर आप आगे भी ऐसे ही kitchen tips देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।